ग्वालियर में पूर्व गृह मंत्री डॉक्टर Narottam Mishra के बेटे के रिजॉर्ट पर GST विभाग की टीम की कड़ी कार्रवाई की खबर सामने आ रही है। ग्वालियर के नेशनल हाईवे के किनारे स्थित अंशुमन मिश्रा के भव्य और विशाल imperial golf resort पर GST की टीम ने छापा मारा है। इस दौरान GST विभाग की टीम ने रिजॉर्ट में लगभग 16 घंटे तक डॉक्यूमेंट्स की जांच पड़ताल की। मौके पर पहुंची GST की टीम ने वहां मौजूद स्टाफ से भी पूछताछ की। रात भर चली कार्रवाई में करीब ढाई करोड़ रुपए की टैक्स चोरी सामने आई है। आइए जानते हैं क्या है पूरा मामला। मैं हूं सपना और आप देख रहे हैं Pradesh Tak. दरअसल ग्वालियर के नेशनल हाईवे के किनारे डॉक्टर Narottam Mishra के बेटे अंशुमन मिश्रा और बिल्डर रोहित का imperial golf resort नामक एक रिजॉर्ट मौजूद है। अंशुमन मिश्रा और रोहित इस रिजॉर्ट के डायरेक्टर हैं। इस रिजॉर्ट में कल GST विभाग की टीम ने देर रात को छापा मारा था, जिस दौरान ये दोनों भी रिजॉर्ट में मौजूद थे। रिजॉर्ट में 16 घंटे तक चली पूछताछ और जांच पड़ताल में GST विभाग को यहां कई कमियां और घोटाले मिले हैं। जानकारी के मुताबिक imperial golf resort में टैक्स चोरी ही नहीं बल्कि इनपुट टैक्स क्रेडिट भी लिया जा रहा था। यहां रेस्टोरेंट में पचहत्तर हजार से ज्यादा के टैरिफ के रूम पर कम GST लिए जाने के साथ इन सभी के बिलिंग पर पहले से लगाए गए टैक्स को कम किया जा रहा था। साथ ही रिजॉर्ट में GST की टीम ने जो दस्तावेज जब्त किए हैं उनकी गहनता से पड़ताल की जा रही है। इसके साथ ही यह भी बताया जा रहा है कि रिजॉर्ट के कमरों सहित कुछ हिस्सों को सील भी किया जा सकता है। बता दें कि ग्वालियर के इस रिजॉर्ट में GST के नियमों को तोड़कर टैक्स वसूली में गड़बड़ी की जा रही थी, जिसके बाद भोपाल GST के 11 अधिकारियों की टीम गठित कर ग्वालियर में छापेमारी के लिए अधिकृत किया गया था। भोपाल में अधिकारियों के साथ स्थानीय अफसर भी पहुंचे और पुलिस की मौजूदगी में पड़ताल शुरू की गई। आप ऐसे ही देश और दुनिया की खबरों के लिए बने रहिए हमारे साथ Pradesh Tak पर।